खंडवा जिले के चाय के शौकीनों की पहली पसंद बटेली चाय अभी जाकर नजदीकी किराना स्टोर से खरीदें। होलसेल के लिए वैशाली किराना पर संपर्क करें। मध्य प्रदेश के खंडवा में मोघट थाना क्षेत्र की अहमदपुर खेगांव शराब दुकान के कर्मचारी ने एक लाख रुपए लेकर वह मौके से फरार हो गया। आपको बता दें कि मोघट थाने में अमानत में खयानत का मामला दर्ज कराया गया है। शराब मैनेजर की दुकान ने यह अपराध दर्ज कराया है। आपको बता दें, शराब मैनेजर ने लिखित में शिकायत दर्ज कराई कि उनके कर्मचारी ने दिन भर शराब बेची और शटर डाउन करने के बाद डेली कलेक्शन के करीब एक लाख रुपए उड़ा लिए और इतनी बड़ी रकम लेकर वह फरार हो गया। मामले में थाना मोघट रोड पुलिस ने शिकायत पर कर्मचारी के खिलाफ अपराध दर्ज किया है। आपको बता दें कि सोम ग्रुप की ग्राम अहमदपुर खेगांव में अंग्रेजी शराब की दुकान है। रोजाना शराब दुकान रात के 11 बजे बंद होती है, लेकिन शुक्रवार रात को शराब दुकान पर रुपए कलेक्शन करने वाले कर्मचारी ने आठ पॉइंट तीन यानी साढ़े आठ बजे ही शटर गिरा दिया। कर्मचारी अविनाश चंद्र पिता बनवारी लाल केसरवानी निवासी इलाहाबाद ने गल्ले से करीब एक लाख पाँच हजार रुपये और निकाल लिए और भाग गया। सोम ग्रुप के अफसरों ने उससे संपर्क किया, लेकिन मोबाइल बंद मिला। शनिवार को शराब दुकान के मैनेजर जौनपुर उत्तर प्रदेश निवासी शिव कुमार राजपूत ने शिकायत की। राजपूत ने बताया कि वह अहमदपुर खेगांव की शराब अंग्रेजी शराब दुकान का मैनेजर है और 24 फरवरी की रात साढ़े आठ बजे से 10 बजे के बीच शराब दुकान का कर्मचारी अविनाश चंद्र कहीं लापता हो गया है। वह उस दिन शराब बिक्री से प्राप्त एक लाख रुपए के आसपास राशि लेकर फरार हो गया है। कर्मचारी का कृत्य अमानत में खयानत जैसा है। इधर थाना मोघट रोड पुलिस ने केस दर्ज कर उसकी तलाश शुरू कर दी है। खंडवा जिले के चाय के शौकीनों की पहली पसंद बटेली चाय अभी जाकर नजदीकी किराना स्टोर से खरीदें। होलसेल के लिए वैशाली किराना पर संपर्क करें।